है, सुबह खुलती है तीन घंटे, शाम को खुलती है तीन घंटे, ठीक है।
नहीं, मैं बताऊं दिक्कत क्या है। दिक्कत यह है कि आज आज प्राइमरी स्कूल और
हॉस्पिटल
खुलते हैं, कॉलेज कब खुलते हैं,
प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल खुल चुके हैं, आज वहां पे लैंडलाइंस ऑपरेशनल है, आज वहां पे निन्यानवे फीसद जगह से पूरी तरह से जो है रिस्ट्रिक्शन हट चुके हैं।
कब चलते हैं ये सब कारोबार?
आज तक एक गोली नहीं चली है, बयालीस हजार लोग मरे थे, आज एक गोली नहीं चली है। इससे दिक्कत है माजिद हैदरी को।
नहीं नहीं बिल्कुल, देखिए ह्यूमन राइट वायलेशन हुए हैं, पत्थरबाजों के ह्यूमन राइट वायलेट हुए हैं, जो स्टोन पेल्टर्स हैं उनके ह्यूमन राइट्स वायलेट हुए हैं, आतंकवादियों के वायलेट हुए हैं, क्योंकि वो कुछ कर नहीं पाए हैं, जो उनकी दिहाड़ी है पांच सौ रुपए की वो मारी जा रही है।
गोली ना चलने की क्या बात बना रखी है आपने? आप हमारे को सिसक सिसक के मार रहे हैं दो महीनों से, सिसक सिसक के कश्मीरी मर रहे हैं, पल पल मर रहे हैं कश्मीरी, गोली से नहीं टॉर्चर से, मेंटल टॉर्चर से आप लोग मार रहे हैं कश्मीरियों को।
देखिए आज आपको माजिद हैदरी को तकलीफ है क्योंकि माँ बाप जो थे अपने बच्चों को स्कूल इसलिए नहीं भेज रहे थे क्योंकि उनको लगता था कि कनेक्टिविटी है, बच्चे के साथ कुछ हो जाए, स्कूल में कुछ हो जाए तो मैं मोबाइल पे कैसे बात करूं।
अरे जाके देखो कितने लोग मर रहे हैं पिछले दिनों से नेचुरल डेथ, और वजह क्या रही उसकी?
आज जब वो मोबाइल भी बहाल हो गए हैं तो स्कूल में मुझे पूरा यकीन है स्कूल की अटेंडेंस बढ़ेगी और तकरीबन सौ प्रतिशत बढ़ेगी। तो माजिद हैदरी जैसे लोग भी परेशान है कि तो नॉर्मल सी की और हर कदम होता
राजीव पांडे
वो कहना चाहिए आप कोई रिचार्ज कूपन
जा रहा है।
राजीव पांडे राजीव पांडे बी जे पी के प्रवक्ता राजीव पांडे राजीव पांडे आज की खबर है, आज की रिपोर्ट है, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ते होंगे माजिद हैदरी, उनको ये पेपर पसंद भी आता होगा।
डालते हैं आप इसका नॉर्मलसी का नॉर्मलसी का कोई रिचार्ज मिलता है मोबाइल का? मुझे भी बता दें, मैं भी डलवा दूंगा कश्मीर में।
साढ़े चार हजार जम्मू कश्मीर के बच्चों ने प्रधानमंत्री की स्कॉलरशिप स्कीम ली है, छह साल में सबसे ज्यादा है। एक सौ छह केंद्रीय स्कीम लागू हो रही है वहां पे।
बिल्कुल,
क्या दर्द यही है पाकिस्तान पाकिस्तान परस्त गैंग को दर्द यही है कि कश्मीर में चैन है इसलिए वो बेचैन हो रहे हैं?
और और
देखिए अब तो कोई पाकिस्तान यहाँ है ही नहीं, कोई मोबाइल कनेक्टिविटी नहीं,
बिल्कुल सबसे बड़ी बात यही है, क्योंकि अगर आप देखें जो आर्मी के रिक्रूटमेंट ड्राइव में भी बहुत सारे लोग
रुक जा Majid.
आप ही
आए हैं, तो माजिद हैदरी जैसे जो लोग हैं वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं कि कैसे कश्मीर की आवाम जो है वो धीरे धीरे मेन स्ट्रीम में आने की कोशिश कर रही है और वो मेन स्ट्रीम में आएगी। देखिए, सरकार ने कहा है कि हम ऐसा डेवलपमेंट करेंगे जो पाक ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर है, जो जम्मू कश्मीर का हिस्सा पाकिस्तान के कब्जे में है, वहां के लोग कहेंगे कि भैया तुम यहां से भागो, हम भारत के साथ जुड़ना चाहते हैं। अब माजिद हैदरी को सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि अभी आज आपने कहा कि चालीस लाख मोबाइल फोन खुल गए, अब जो ये फोन खुल गए इससे उनको और दिक्कत हो रही है।
अरे मैं तो आपको कहता हूं वहां का हिस्सा मिला दो ना, अगर दम है मिला दो। ये जुमलाबाजी बंद करें, ये जुमलाबाजी बंद करें, मिला के दिखाएं ना।
तीसरी बात, एक मिनट माजिद हैदरी साहब, दो मिनट दीजिए, दो मिनट प्लीज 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 माजिद हैदरी साहब प्लीज।
हम भी चाहते हैं अपने भाइयों के साथ मिलने, हम एक ही दफा फैसला हो जाए। जब इतना दम था धारा तीन सौ सत्तर हटाने का तो मिला के
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि आज आतंकवादी खुलेआम आम जनता को जम्मू कश्मीर में निशाना नहीं बना सकते।
मुजफ्फराबाद पे चढ़ाई। भारत माँ का एक अंग जिसको आप भारत माँ कहते हैं ना, कश्मीर को अटूट अंग कहते हैं, भारत माँ का एक अटूट अंग पाकिस्तान के कब्जे में है।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इतनी मुस्तैदी से काम किया है कि आज जो आतंकवादी है और उसके सरपरस्ती करने वाले जो सेपरेटिस्ट हैं उनकी एक्टिविटी पर कंट्रोल है।
कैसे सपूत हैं भारत माँ के, आपको कब्जा करने दे रहे हैं?
आम जनता को खुला खुली छूट है कि वो वो Bharatiya Janata party की सरकार द्वारा चलाए गए कार्यक्रमों का लाभ ले सकते हैं, वो आर्मी ज्वाइन कर सकते हैं, सी आर पी एफ ज्वाइन कर सकते हैं।
Doctor Abbas doctor Abbas doctor Abbas Majid Haidari की दिक्कत यह है, डॉक्टर अब्बास माजिद हैदरी की दिक्कत यह है, राजीव पांडे रुक जाइए।
एक्टिविटी पर कंट्रोल है, आम जनता को खुला खुली छूट है कि वो वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार द्वारा चलाए गए कार्यक्रमों का लाभ ले सकते हैं, वो आर्मी ज्वाइन कर सकते हैं, सी आर पी एफ ज्वाइन कर सकते हैं।
डॉक्टर अब्बास डॉक्टर अब्बास doctor Abbas Majid Haidari की दिक्कत यह है, डॉक्टर अब्बास माजिद हैदरी की दिक्कत यह है, राजीव पांडे रुक जाइए। डॉक्टर अब्बास माजिद हैदरी की दिक्कत यह है, सुनिए एक सेकंड राजीव पांडे, मैं आ रहा हूं आपके पास, वापस
एक लाइन में केवल और शहजाद भाई एक लाइन और कहना चाहता हूं, एक लाइन और कहना चाहता हूं कि देखिए, इन्होंने कहा
अरे राजीव
आऊंगा मैं आपके पास,
कि
जी जाओ करके दिखाओ
आप आप रुक जाइए,
मोदी जी क्यों कह रहे हैं मैनिफेस्टो की बात।
ना चढ़ाई मुजफ्फराबाद पे, क्या यहाँ पे भाषणबाजी कर रहे हैं आप?
रुक जाइए।
बताइए
माजिद हैदरी की दिक्कत यह है डॉक्टर अब्बास
हर वक्त भारत
बताइए
कि
माता भारत माता
शहजाद साहब,
आपको तस्वीर दिख रही होगी, एक सेकंड,
कहते हैं तो कर देना भारत माता
बताइए
एक वक्त में एक ही बोलेगा।
के हमको आजाद पाकिस्तान से, अगर दम है।
माजिद हैदरी प्लीज, माजिद हैदरी, ठीक है।
जी।
डॉक्टर अब्बास, माजिद हैदरी की दिक्कत यह है कि देखिए तस्वीरें दिख रही है कि कश्मीर का जो युवा है ना, अभी बारह अक्टूबर की बात है, दो हज़ार लोग तांता लगा के, लाइन लगाकर आर्मी की रिक्रूटमेंट में भर्ती हो गए। बड़ी बड़ी संख्या में आर्मी ज्वाइन कर रहे हैं। उन्हें तो खुशी है कि जो स्थिति नॉर्मल होते जा रही है। पर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपको अगर इतना लगता है, कांग्रेस को लगता है वहां पे माहौल ठीक नहीं है, लोग गुस्सा है, तो बी डी सी के चुनाव होने वाले हैं अभी अक्टूबर में, दो कुछ दिनों में। बी डी सी के चुनाव बॉयकॉट क्यों कर रही है कांग्रेस? जाकर लड़ ले और बी जे पी को तमाचा देना, सरकार को तमाचा दे। बॉयकॉट क्यों कर रहे चुनाव? ना मैनिफेस्टो में लिखोगे तीन सौ सत्तर वापस लाएंगे, ना चुनाव लड़ोगे।
सबसे सबसे पहली बात शहजाद भाई, बहुत बहुत खुशी की बात है और आपने मुझे बताया है कि कश्मीर के जो युवा हैं जो इंडियन आर्मी को ज्वाइन किए, बहुत अच्छी बात है और होना भी चाहिए। और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारी दुआ है कि माजिद हैदरी जो हमारे खास दोस्त हैं और भाई हैं और तमाम कश्मीरियों का भला हो, अच्छा हो। अभी जो बात आपने की है कांग्रेस के जो अभी आने वाले इलेक्शंस में वो हिस्सा लें, भागीदारी करें ना करें, वो उनके ऊपर है, पहली बात। दूसरी बात जो मैं ये कहना चाहूंगा कि क्या हुआ हमारे प्रधानमंत्री का
नहीं, फिर आप डेमोक्रेसी का राह कैसे रोते हैं?
नहीं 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 एक second, doctor Abbas,
जुमला global investor summit क्यों नहीं हो रहा है?
खतरे में है ये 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 डबल स्टैंडर्ड नहीं चल सकते ना।
ग्लोबल इन्वेस्टर समिट क्यों नहीं हो रहा है?
डॉक्टर अब्बास अमित रैना का जवाब दीजिए।
आप मुझे ये बताइए,
एक सेकंड डॉक्टर अब्बास, आपने एक चीज बोली है, मैं
आप आप
ग्लोबल इन्वेस्टर समिट क्यों नहीं हो रहा है भाई साहब?
चाहता हूं आप रुके रुकिए डॉक्टर अब्बास, रुक जाइए रुक जाइए डॉक्टर Abbas, सुनिए, dialogue करते हैं।
आप मुझे ये बताइए, I I T I M आने वाले थे, कहां है I I T I M?
मुझे पता है कि कश्मीरी पंडितों की आवाज दबाने में ज्यादा रुचि है, पर आप एक सवाल है अमित रैना का, अमित रैना का सवाल ले लीजिए।
सिर्फ जुमलेबाजी हो रही है।
अमित रैना सवाल पूछिए।
मैं ये पूछ रहा हूं कि अगर आप कैसे डिसीजन होता है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, ग्रास रूट लेवल का प्रोसेस है, अगर आप उसी को बाइकआउट करते हैं, चलिए आपने हरियाणा को लेकर एक बहाना बना लिया जी हरियाणा में कश्मीर का क्या लेना देना, मगर बी डी सी का तो कश्मीर में लेना देना है, जम्मू कश्मीर में लेना देना है, आप उसमें क्यों नहीं पार्टिसिपेट कर रहे हैं?
बिल्कुल जवाब
लोगों की आवाज क्यों नहीं पहुंचा रहे?
डॉक्टर अब्बास, जवाब डॉक्टर अब्बास, जवाब डॉक्टर।
अगर आपको लगता है आवाज कुछ और है।